तो फ्रेंड्स ये है हमारी जाइफर की Z8 Dubstepper series की बेस की सबसे ताकतवर एम्पलीफायर। हेलो फ्रेंड्स, एक बार आपका फिर से हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करते हैं। तो गाइज आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं जाइफर की Z8 जो है बेस के लिए सबसे बेस्ट एम्पलीफायर है। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में करेंगे इस एम्पलीफायर का रिव्यू, इसके कनेक्शन और इसके सेटिंग्स के बारे में बात करेंगे, इसका लोड कैलकुलेशन भी देखेंगे। और उसके अलावा फ्रेंड्स काफ़ी लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं कि भैया इस एम्पलीफायर पर क्या हम Plazma bass है वो चला सकते हैं या नहीं चला सकते हैं, तो उसके बारे में भी बात करेंगे। और इस एम्पलीफायर के लिए बेस्ट स्पीकर है वो कौन से रहने वाला है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए गाइस हमारा वीडियो फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं। सो गाइस ये है हमारी एम्पलीफायर। एम्पलीफायर का फ्रंट पैनल यहाँ पर आप देख सकते हो, जाइफर की Z8 है। इसके बाद करें फ्रेंड्स फ्रंट पैनल के अंदर दो चैनल देख सकते हो, जिसके अंदर यहाँ पर हमें लेवल इंडिकेटर प्लस यहाँ पर हमें क्लिप या प्रोटेक्ट भी देखने को मिल जाता है। यहाँ पर चैनल एक और चैनल दो मिल जाता है। पावर ऑन के भी इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं। सो गाइज एम्पलीफायर के फ्रंट पैनल में यहाँ पर आपको उसका मेन पावर ऑन ऑफ का स्विच मिल जाता है और यहाँ पर दो चैनल मिल जाते हैं। यहाँ पर हीट वेंटिलेशन भी दिया गया है एम्पलीफायर की कूलिंग के लिए। बात करते हैं इसके बैक पैनल की, तो यहाँ पर बैक पैनल देख सकते हो। इस एम्पलीफायर का बैक पैनल है वो बाकी एम्पलीफायर से काफ़ी भिन्न मिल जाता है, क्योंकि इस एम्पलीफायर के अंदर किसी तरह की हमें सेटिंग करने की कोई आवश्यकता होती नहीं है, क्योंकि इसके अंदर मोड्स की बात करें तो सिर्फ स्टीरियो मोड में ऑपरेट कर सकते हैं, उसको ब्रिज मोड दिया हुआ ही नहीं है। उसके अलावा यहाँ पर लो फ्रिक्वेंसी के लिए भी आपको अलग से क्रॉसओवर यूज़ करना पड़ेगा। एम्पलीफायर के अंदर कोई सेटिंग नहीं दी होती है। इस एम्पलीफायर के इनपुट और आउटपुट की बात करें तो इनपुट के अंदर आप एक्सएलआर देख सकते हो प्लस अदर कम एम्पलीफायर के कपल के लिए, और आउटपुट के अंदर आप यहाँ पर चार स्पोकन सॉकेट देख सकते हो। टू ओम्स पर रन कराने के लिए आपको एक चैनल से दो स्पीकर निकालने की आवश्यकता है, उसके हिसाब से यहाँ पर आउटपुट ले सकते हो। तो ये है इस एम्पलीफायर का बैक पैनल। क्या इस एम्पलीफायर पर हम Plazma bass ला सकते हैं? तो उसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहले जान लेते हैं इस एम्पलीफायर की स्पेसिफिकेशन। तो यहाँ पर इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर इसका सबसे पहले एट ओम्स का आउटपुट है वो हमें सौ सौ पचास वाट का मिल जाता है। फोर ओम्स के अंदर ये हमारे चार हज़ार वाट का आउटपुट देता है पर चैनल से, और टू ओम्स के अंदर ये हमें बत्तीस सौ वाट का आउटपुट मिल जाता है। और इसके ब्रिज मोड की बात करें तो इस एम्पलीफायर को ब्रिज मोड में ऑपरेट नहीं कर सकते हैं। इसका डैम्पिंग फैक्टर है वो हज़ार का रहने वाला है एट ओम्स पर, और इसकी फ्रिक्वेंसी है वो यहाँ पर बीस से एक के हर्ट्ज तक मिल जाती है। और इसका क्लास है वो यहाँ पर क्लास डी की है। डिस्टॉर्शन वो है बिल्कुल लो 0.01% और वेट है वो साढ़े अड़तीस के जी का मिल जाता है। तो ये है गाइज इस एम्पलीफायर की स्पेसिफिकेशन।
सो गाइज अब बात करते हैं कि हम इस एम्पलीफायर पर Plazma bass है वो चला सकते हैं या नहीं सकते हैं, क्योंकि हमने स्पेसिफिकेशन देख ली, एम्पलीफायर काफ़ी अच्छी है। अगर हम इस पर चला सकते हैं तो कितने वाट के स्पीकर है वो ले सकते हैं।
सो गाइज ये हमारी एम्पलीफायर है वो बेस्ट अटैचमेंट रहता है, वो फोर ओम्स के लिए रहता है कि इस एम्पलीफायर को फोर ओम्स पर रन करें तो सबसे बेस्ट रिजल्ट मिल सकता है। तो फोर ओम्स के लिए फ्रेंड्स इस पर हम टोटल चार स्पीकर रन करा सकते हैं। ये एम्पलीफायर फोर ओम्स के अंदर ये हमें चार हज़ार वाट का आउटपुट दे रही है, तो उसके हिसाब से इस एम्पलीफायर पर हम दो दो हज़ार वाट के सब वूफर चले तो काफ़ी अच्छा रहेगा। और हमारे Plazma bass की बात करें तो वो हमें फोर ओम्स के लिए सबसे बेस्ट अटैचमेंट रहता है अगर आप उसके ऊपर 2000 वाट के स्पीकर लेते हो तो। तो इसका सबसे अच्छा ऑप्शन है कि आप इस एम्पलीफायर पर Plazma bass है वो बड़े आराम से चला सकते हो दो दो हज़ार वाट के स्पीकर लेकर। यहाँ पर स्वीटोन का अठारह इंच का स्पीकर है वो इस एम्पलीफायर के लिए सबसे बेस्ट है, वो आप लेकर इस एम्पलीफायर को चला सकते हो, फोर ओम्स पर रन करा सकते हो। आपका Plazma bass है वो काफ़ी तगड़ा बजेगा और परफॉर्मेंस भी बहुत शानदार रहेगी, क्योंकि एम्पलीफायर के ऊपर ओवरलोड बिल्कुल भी नहीं होगा। बिल्कुल चार हज़ार वाट के एम्पलीफायर भी हमें आउटपुट दे रही है और उतना इस पर लोड हम दे रहे हैं। सो गाइज ये है हमारे एम्पलीफायर। आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हमारे अगले नेक्स्ट वीडियो में।